नमस्कार दोस्तों, आज है 18 जुलाई और आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे थर्टीन या फोर्टीन प्लांट्स दिखाऊंगी, permanent flower plants दिखाऊंगी, जो कि बहुत ही Hardy plant हैं और मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। और ये सारे ही प्लांट गर्मी भर, इतनी ज़्यादा इस बार गर्मी जो पड़ी थी, उस गर्मी में ये सारे प्लांट पूरी कड़ी धूप में थे और कई बार तो ऐसा हो रहा था दोनों टाइम पानी छोड़िए आप, मैं एक टाइम भी पानी नहीं दे पाई थी, एक टाइम भी कई कई बार तो ऐसा हुआ था। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं बोगनविलिया से। हम सबको पता है कि बोगनविलिया प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो सन लविंग प्लांट है और इसको ज़्यादा पानी चाहिए नहीं होता है, धूप चाहिए होती है और आप एक बार लगा लोगे तो ये सालों साल चलता रहता है। ये वाला प्लांट आप छोटा सा देख रहे हैं, ये मैं एक लाई थी, वहाँ से लाई थी, शायद गवर्नमेंट नर्सरी से लाई थी। तो इसको ना मेरे पास खाद नहीं थी, तो सूखी चाय की पत्ती और मैं मतलब मिट्टी में मैंने सूखी चाय की पत्ती मिला करके इसको लगाया था। इसका वीडियो भी मैंने शायद शेयर किया था। हो गए हैं छः मतलब पाँच चार पाँच महीने हो गए हैं, वही विंटर के पहले की बात है। तो बोगनविलिया में बहुत सारे शेड्स आते हैं। इस समय का एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहूँगी कि गर्मी अभी देखिए गई अठारह जुलाई है, अब धीरे धीरे सारे प्लांट्स अपनी ग्रोथ ला रहे हैं, सबको खाद वाद देना पड़ रहा है। और अभी मैंने मतलब प्रूनिंग की नहीं थी बोगनविलिया की, मैं वही कर रही थी और सबको खाद भी देना है। लेकिन अब देखो ये जो सेकंड नंबर का प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये इतना हार्डी है और इतना रफ टफ वाला प्लांट है कि मतलब इसको क्या ही कहा जाए। फटे हुए बोरी में उसमें थैले में लगा हुआ है, फूल भी आ रहा है कटिंग से। जब मैंने इसकी प्रूनिंग वूनिंग सब की थी, कटिंग फेंकी नहीं थी, कटिंग लगा दी थी। अब देखो कटिंग में भी फूल आ गए हैं। और ये तो था ही धूप में ही था, छत पर था, 48 डिग्री टेम्परेचर से में ये पूरा मेरे प्लांट्स ऊपर छत पे थे, ठीक है। थर्ड नंबर का प्लांट है, मतलब सेकंड का तो नाग चंपा पुटिका प्लूमेरिया हो गया, और थर्ड नंबर का प्लांट ये प्लूमेरिया चंपा, इसको जो है चंपा बोलेंगे। इसका वीडियो अभी मैंने दो तीन दिन, तीन चार दिन शायद हो रहा है, शेयर किया था रिपोर्टिंग का, तो सेट हो गया है। उसके बाद फोर्थ नंबर का प्लांट Gudhal, hibiscus में बहुत सारी वैरायटी आती है, लेकिन मैं देसी वैरायटी लगाना प्रेफर करती हूँ। देसी वैरायटी सालों साल चलती है। देखो ये वाला पिंक वाला है। अब आप कहोगे कुछ ऐसे जो नए व्यूवर्स होंगे जो पहली बार चैनल पर आएंगे उनको लगेगा कि इनमें फूल ही नहीं है। अब फूल आएंगे, अब मुझे इनमें खाद देना है, इनको थोड़ा बहुत इनकी सेवा करनी है, तब इनमें फूल आएगा। फूल ऐसे अपने आप नहीं आ जाएगा, अपने आप आता है जहाँ ज़मीन में लगा हुआ होता है, ठीक है।
फिफ्थ नंबर का प्लांट है, ये है ऑरेंज टिकोमा। इसमें जब अभी कलियां बनना शुरू हो गई हैं और ये जितनी पत्तियां आप देख रहे हैं हरे रंग की, ये सब नई आई हैं। बिल्कुल पत्ती जल गई थी, एकदम ही बर्न हो गई थी। और आप बताऊं मैं, ये ग्रो बैग में मैं से इसीलिए मैंने लगा दिया था कि बता रही हूँ आपको कि एक दिन हो जाता था, एक बार तो ऐसा हुआ था दो दिन हो गया था पानी नहीं पड़ा पाया था। बहुत सारे रीज़न होंगे, अब कुछ लोग बोलेंगे क्यों नहीं डाला, ये वो नहीं हो पाया था, ठीक है। खुद ही अकेले ये सारा कुछ करती हूँ मैं, यहाँ किसी को भेजती नहीं हूँ कि आप पानी डाल दो या माली आए। कोई माली मेरे घर में आज तक कभी नहीं आया है, मैंने माली से ये सब नहीं करवाती हूँ। फिर सिक्स्थ नंबर का, ये मैं उन लोगों को बता रही हूँ ना जो लोग पहली बार आते हैं ना, फिर वो बहुत अनाप शनाप कमेंट करते हैं, फिर उनको मेरा बड़ा सिर दर्द हो जाता है, उनको फिर जवाब दो, फिर उनको उनको मैं फिर मैं अब टेढ़े जवाब देने लगी हूँ, पहले मैं इग्नोर करती थी। और सिक्स नंबर का हो गया चमेली। चमेली में भी सब नई पत्तियां आई हैं और ये हर श्रृंगार आप देख रहे हो सेवन्थ नंबर का प्लांट, शायद मैं गिनती तो सही बोल रही हूँ ना, वो फालतू की पंचायत करने लगी थी ना, मैं बातें करने लगी तो उसमें दिमाग डाइवर्ट हो गया। तो सात नंबर का प्लांट हर श्रृंगार, हर श्रृंगार का वीडियो और चमेली का वीडियो अभी मैंने कुछ दिन पहले ही शेयर किया, उसमें खाद वाद का। आठ नंबर का प्लांट ओलियंडर है, ओलियंडर सब कटिंग से लगाया, सब के सब धूप में थे। अडेनियम नाइन्थ नंबर, अडेनियम का बोलूँ तो अडेनियम जो है, कहा तो यही जाता है ना डेजर्ट रोज़ और आ, वो क्या बोलते हैं कि इसको धूप वूप सब चाहिए, ठीक है। लेकिन भैया ये गर्मी में ये भी बड़े परेशान हो गए थे, पत्तियां सब छोटी छोटी सी हो गई थी, सब सही हो गए हैं। टेंथ नंबर का प्लांट है अलमंडा। अलमंडा में आपको कई शेड मिल जाएंगे आप नर्सरी में, तो कटिंग से ये सारे, ये सब कटिंग से आप लगा सकते हो। कटिंग ये तो खैर अलमंडा मैंने कटिंग से नहीं लगाया, बाकी ओलियंडर चंपा वो सब तो सब कटिंग से ही लगाया। तो फूल अब धीरे धीरे आ रहे हैं, इसमें मैंने कोई ना तो कोई लिक्विड दिया है fertilizer, ना मैं कोई कोई सॉलिड दिया, अभी कुछ दिया ही नहीं है। पता नहीं एलेवेंथ हुआ कि ट्वेल्थ हुआ, चलो एलेवेंथ ही शायद हुआ था। ट्वेल्थ नंबर का हो गया प्लांट, ये आ, वो है गोरी छोरी येलो टेकोमा। अब भैया सही बात है, इसमें तो कोई भी येलो टेकोमा, एक येलो फूल भी नहीं है, आ रहा है अब सब धीरे धीरे इसमें कली वली सब बन रही है, मतलब आने लगा है, छोटी छोटी है, मैं क्या ही दिखाऊं उसमें, बहुत फूल आते हैं। जो लोग पुराने हैं उनको सबको पता है कि कितने फूल वूल सब रहते हैं, और जो एक्सपर्ट गार्डनर्स हैं उनको सबको पता है कि गर्मी के बाद अब धीरे धीरे प्लांट पहले अपने को वो करते हैं, पहले तैयार करते हैं, एकदम से फूल नहीं दे देते कि अरे चलो भाई मानसून आया धड़ से फूल निकल आया, ऐसे नहीं होता है। पहले तो वो बेचारे मरे हुए से रहते हैं, एकदम समान रहते हैं पौधे, बिल्कुल ही बुरी हालत में होते हैं। पहले वो धीरे धीरे ठीक होते हैं, नई पत्तियाँ आती हैं, कलियाँ आती हैं, तब जाके फूल आता है। ऐसे नहीं कि चलो बारिश हो गई एक जुलाई आ गया फूल निकल आया, <laughs> ऐसे नहीं होता है। तो अब चलो थर्टी नंबर पे ये जो आप अभी मेरे से किसी ने पूछा था, एक शक्तिमान है वो, पता नहीं शायद तो यंग एज के होंगे मतलब या तो तो उस उन्होंने पूछा कि rajnigandha क्या permanent plant है? तो भैया परमानेंट ही है। प्लांट छोटा सा आप एक बार कभी खरीद लो, बल्ब से इधर उधर वो इतने मल्टीप्लाई हो जाते हैं, फिर फरवरी अरवरी में उनको आप रिपोर्ट कर कर के उनसे ढेरों आप प्लांट बना सकते हैं। बहुत बना डाला है rajnigandha के, बनाए भी बांटे भी खूब। इसके बाद चलिए नेक्स्ट है नींबू वीबू सब छत पे ही था और लेकिन वो Flower plant पे तो नहीं आता ना, इसलिए मैं नहीं बोला मैंने। ये देखिए rajnigandha है। बाकी थर्टीन मैंने आपको बता दिया। फोर्टीन नंबर पे ये जो है ना, अब यहाँ पानी देना रह गया है, ये है वो, अरे वो फायर बुश होता है ना, इसमें एक साथ से फूल निकलते हैं ढेर सारे। अब इसमें सब लाल लाल सी पत्तियां निकल रही हैं। बहुत हार्डी है, मतलब इतना रफ टफ सा प्लांट है, कटिंग से बहुत ईजिली लग जाएगा। फिफ्टीन नंबर के प्लांट हो गया ये, वो जेटरूपा। ये देखो इसके फूल कुछ इस तरह से रहते हैं। ये भी कटिंग, ये तो खैर मैंने खुद भी कटिंग से ही लगाया है और बहुत आसानी से ये लग जाता है। बाकी कुछ प्लांट जैसे जो बिल्कुल ऊपर गर्मी नहीं वो कर पा रहे थे, क्योंकि इसकी पत्तियां चांदनी की वाले की पीली पड़े तो मैं बालकनी में ले आई थी। चांदनी वांदनी सब रह जाते हैं। बहुत से ऐसे प्लांट हैं जो इस टाइप के हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं, लीफी प्लांट हैं, मतलब इनमें से पत्तियों पत्तियों के लिए उनकी बात मैं फ़िलहाल आज नहीं कर रही हूँ, मैं किसी और टाइम आपको इसका वीडियो शेयर करूँगी। चलिए मिलती हूँ, धन्यवाद, thank you.